गजक बनाने का व्यापार कैसे शुरू करें? गजक मेकिंग बिजनस में कितनी है कमाई यानि कि कितना है प्रॉफिट मार्जिन? गजक बनाने के बिजनस को बड़े इस्तर या छोटे इस्तर पर कैसे शुरू कर सकते हैं? किन-किन लाइसेंस की आविशकता होगी? गजक बिजनस की पूरी जानकारी एक वीडियो में सर्दियों का मौसम हो या फिर कोई उत्सा सभी लोग गजक खाना और गजक के बॉक्स को उपहार में देना पसंद करते हैं आपको बता दें कि गजक हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है और ये मारकेट में हार तरह की वराइटी में उपलब्ध है जैसे तिल गजक, मुमफली गजक, लईया गजक, रामदाना यानी राजगिरा गजक, बादाम रोल गजक, अकरोट गजक, मावा गजक, चोकलेट गजक, इत्यादिक गजक भी आप बना सकते हैं आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि कैसे आप घर बैठे गजक बनाने का कम शुरू कर सकते हैं इस बिजनस में अधिक लागत भी नहीं आएगी क्योंकि इस बिजनस में लगने वाली लागत आपके व्यापार के इस तरपने भर करती है यदे आपके पास बजट कम है और आप अपना व्यापार करना चाहते हैं तो आप इस बिजनस को घर से शुरू कर सकते हैं इसके अलावा यदे आपके पास अच्छा खासा बजट है कि आप अच्छी लागत लगाकर गजक बनाने के बिजनस को शुरू कर सकें तो आप अपने brand के नाम से market में गजक उतार सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं गजक का business कैसे शुरू करें और गजक के business में कितनी लागत आएगी इसकी पूरी जानकारी step by step इस business को शुरू करने से पहले अपना एक budget सेट करें हलांकि इस business को बहुत कम budget में भी शुरू कर सकते हैं लेकिन business के लिए एक budget तैकर ना सही रहता है इसलिए आप अपना budget सेट कर लें गजक बनाने के व्यवसाई के लिए 400 से 500 स्क्वाइर फीट का एरिया चाहिए होगा गजक business को शुरू करने के लिए कुछ license चाहिए होगे जैसे GST यारि वस्तु एवं सेवाकर, उद्यम, FSSAI, NOC, From Fire Safety and Pollution Control Board आदे गजक बनाने की पूरी विधि में तकरीबन 10 से 12 कारिगरों के आवशक्ता होती है कारिगरों की संख्या पूरी तरह आपके business के इस्तर पर निर्भर करती है कि आप कितना बड़ा या कितना small business शुरू कर रहे हैं यदि आप बेहत छोटे इस्तर पर व्यापार शुरू कर रहे हैं तो इसमें आपके परिवार के 4-5 सदसे भी काम कर सकते हैं 200 किलोग्राम प्रति दिन की capacity के manual production unit को 7-10 लाग के investment के साथ शुरू किया जा सकता है यदि आप गजक बनाने के व्यापार को घर से और परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर शुरू करते हैं तो कम से कम 30-50,000 तक की लागत आएगी 200 किलोग्राम प्रति दिन rated capacity पर operate कर रहे प्लांट से लगभग 15-18 प्रतिशत तक का profit margin आप कमा सकते हैं जोकि बिजनस नया है और छोटे स्थर पर है इसके लिए आप 5-15 प्रतिशत तक की profit margin पर भी काम कर सकते हैं जैसे जैसे बिजनस ग्रो करेगा आपका profit margin भी बढ़ता जाएगा इसके साथ ही आप PME GP यानि Prime Minister Employment Generation Program योजना से लाभानवित हो सकते हैं इस योजना का मुक्या उदेश अपना बिजनस शुरू करने की कामना करने वाले युवाओं को निवेश में मदद करना है इस योजना के अंतरगर्थ युवाओं को अपना बिजनस शुरू करने के लिए 10 से 25 लाग तक का लोन दिया जाता है जिसमें 90 प्रतिशत तक का निवेश सरकार द्वारा प्राप्त किया जाएगा बागी की 10 प्रतिशत तक की रखम का निवेश खुद करना होगा इस बिजनस में इस बात का खास ध्यान रखें कि गजग बनाने का रौ माटीरियल जरूरत से अधिक स्टोर ना करें क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आप मुश्किल में पढ़ सकते हैं उदारण के लिए आपने अधेक सामाने कर्ठा कर लिया और किसी कारण वश्क शुरू में अधेक और नहीं मिले तो आपका सामान बरबाद हो सकता है खाने की चीज है इसलिए इस बात का खास ध्यान रखना होगा जब भी आप गजग बनाने का व्यापार करें तो पैकेजिंग पर भी ध्यान दें यदि आप 100 ग्राम से लेकर 1 किलो तक के बॉक्स बनाते हैं तो ऐसे लोगों के लिए आसानी रहेगी खरिदारी करने में फिर आप अपने बिजनेस के लिए विजिटिंग कार्ड बन वालें जिस पर आपके बिजनेस का नाम या आपका नाम हो मोबाइल नंबर हो जिससे लोग आपको ओर्डर दे सकें बिजनस मार्केटिंग के लिए आप अपने आसपास के एरिया, पडोसी और रिष्टेदारों को ग्राहक बना सकते हैं जब आपके प्रोड़क के बारे में अच्छा फीड़बाक आने लगे ताब आप आसपास की दुकानों और अपने शेहर की दुकानों वे जाकर अपना प्रोड़क बेच सकते हैं इसके इलाबा आप डिजिटल मार्केटिंग का भी सहारा ले सकते हैं जैसे वाट्सेट और अन्या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यदि आप गजग का बिजनस ऑनलाइन भी करना चाहते हैं तो इसके लिए आप वेबसाइट बना सकते हैं गजग के गुनकारी लाब गजग ना सिर्फ स्वान बलकि सेहत के लिहाद से भी बहुत लाबकारी होता है ठंड के दिनों में तो खुड डॉक्टर्स भी गजग खाने की सलाह देते हैं इसमें मौझूद तिल आपके मेटबॉलिजम शक्ति को बढ़ाता है और शरीर को गर्मी प्रदान करता है इतना ही नहीं इसमें कई तरह के एंटियोक्सिडंट, विटमिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो आपके शरीर को बीमारियों से बचाते हैं ये शरीर में आइरन की कमी को पूरा करने में काफी मददकार है इसलिए एनीमिया की पेशिट्स को गजग का सेवन करने की सलाहती जाती है इसमें मौजूद जिंक, सिलेनियम और एंटियोक्सिडंट बढ़ती उम्र को कंट्रोल कर बढ़ाबे की प्रक्रिया को धीमा करते हैं तो दोस्तों इस तरह आप शुरू कर सकते हैं गजग बनाने का ब्यापार और हर महीने कर सकते हैं अच्छी खासी कमार्ण ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है